अगर आपको पता चले कि आपके फादर जो आपसे बहुत प्यार करते हैं वो एक किड्नावर और एक मर्डरर है तो आप क्या करोगे इसी इंटरस्टिंग एक कंसेप्ट के साथ आज की मूवी आती है आज की मूवी का नाम है Blood and Ties यह एक कोरियन मूवी है एक रियल से इंसिडन को लेकर उसका एक फिक्शनल रूप इस मूवी में दिखाया कया है तो चलिए इस मूवी को एस्प्रेंट करना स्टार्ट करते है मूवी स्टार्ट होती है और हमारी में कारिटर जिसका नाम है देउन यह हमें ऑस्पिटल बेड बर दिखती है यह अनकॉंशेस है और अपने पिता की यादे उसे आ रही है बच्पन से इसके फादर इससे बहुत प्यार करते थे एक बास स्कूल में फादर इससे लेने के लिए आये पर यह कही दिख नहीं रही थी फादर बहुत ही चिंदित हो गए थे जब देउन उन्हें दिखी तो इसे गले लगा लिया था फादर ने कहा था कि कही भी मुझे छोड़ कर मत जाना मैं तुम्हारे बीना नहीं जी सकूँगा देउन को भी यह पता था और छोटी देउन बोली थी कि मैं तुम्हारा दिल हूँ अब यह फादर और डॉर्टर बाते करते करते घर आते हैं फादर देउन को लिखने के लिए डिफिकल्ट वर्ड्स देते हैं आज देउन को फादर एक एड्ड्रेस देते हैं यह एड्रेस देउन सही से लिख नहीं पाती फादर कहते हैं कि तुम बहुत ही जल्दी गिव उप कर देती हैं यह बहुत ही बुरी चीज़ है जब तक सबकुछ खतब नहीं हो जाता तब तक तुम्हें give up नहीं करना है यहाँ घर में मैं father और daughter की फोटो दिखती है जहाँ पर लिखा होता है कि daddy मैं तुमसे बहुत प्यार करती हूँ यह सवा में देवन का बच्चपन दिखाया गया है अब वो बड़ी हो चुकी है इसके बाद हम देखते है कि दिवन अपने friends के साथ एक cafe में hangout कर रही होती है यहाँ पर डिवी पर एक news चल रही होती है यह जो news है यह kidnapper और murderer के बारे में है 15 साल पहले एक आदमी ने एक बच्चे को kidnapp कर लिया था जिस बच्चे को kidnapp किया था उसके फादर से बहुत सारे पैसे लिये थे उसके बाद भी उस छोटे लड़के को मार डाला था यह जो case है यह जो case है इसका अब statue of limitation आने वाला है इसका मतलब है अब पुलिस जादा इसमें investigation नहीं कर सकते क्योंकि इस case को अब 15 साल हो चुके है अब पुलिस को इस investigation डॉक करनी पड़ेगी देवन की friends को इस सही नहीं लगता यह जब देवन से बुचते है तो देवन भी कहती है इन जैसे लोगों को मार डालना चाहिए कोरिया में किसी को भी फासी नहीं हुई है तो इन लगता है कि इन जैसे लोगों को फासी होनी चाहिए यहाँ पर देवन अपने friends के साथ बाते कर रही होती है तब ही देवन के father वहा जाते है इनकी financial situation अच्छी नहीं है तो देवन के father जिनका नाम होता है सुनमन सुनमन हमेशा काम करते रहते हैं यहाँ भी इस restaurant में वो काम ही कर रहे होते है देवन फिर अवने friends को उन से मिलाती है देवन का boyfriend है जो police की entrance exam देने वाला है अमने father से वो से मिलाती है देवन का boyfriend कहता है कि आप कोई भी worry मत करना मैं हमेशा देवन का ख्याल रखूँगा फादर कहते है कि नहीं मैं ही रखने वाला हूँ यही से बहुत weird लगता है पर फादर फिर हसने लग जाते है वो कहते है कि मैं सिर्फ मजाग कर रहा था देवन के फादर को बहुत काम करना पड़ता है यह उसे बहुत ही बुरा लगता है देवन का एजूकेशन खतम हो चुका है और उसने इंटरांस एजाम दी है उसे जनरेलिस्ट बनना है उसका इंटर्विव भी आच्छा गया था तो इसका आज रिजर्ट लगने वाला है सुनमन और देवन दोनों गाड़ी में बैठते है और इस इंटर्विव का रिजर्ट देखते है यहाँ पर इंटर्विव में देवन फिर से फेल हो जाती है देवन फिर जिसने इंटर्विव लिया था उनकी कमपनी को कॉल लगा दी है यह इंटर्विव में क्यों फेल हुई इसका reason उसे नहीं मिलता यह बहुत ही गुसे में होती है सुनमन को लगता है कि उनकी financial situation खराब है इसी वज़े से देवन को उसने लिया नहीं होगा देवन थोड़ा सा नाराज होती है पर वो अभी और भी ज़ादा होप फूल होती है वो कहती है कि मेरी और एक interview है उसमें तो मैं select हो ही जाऊंगी यह दोनों upset है तो देवन कहती ही कि चलो हम एक challenge करते है घर पर एक week के लिए कोन बरतन मानजेगा इसका इनका challenge होता है हमेशा इसमें देवन हार जाती है पर इस बार भी अपने father को cheer up करने के लिए वो resort में उन्हें लेकर आती है इस बार भी father जीच जाते है देवन अगर इंट्रू में पास हो जाती है तो उसके father रहे नहीं पाते है देवन की उन्हें आदत हो चुकी है क्योंकि हमेशा से वो देवन का खैल ही रखते आये है इसके बाद next scene में हम देखते है कि देवन अपने friends के साथ movie देखने के लिए आती है ये movie भी जो kidnapping होई थी 15 साल पहले इस पर ही best होती है इसी movie के वज़े से फिर से news वेगरा चल रही होती है इस movie की sad ending देखकर देवन को बहुती बुरा लगता है पर इस movie के last में actual kidnaper का voice होता है इसमें बताया जाता है कि अगर आपको ये पता होगा कि ये voice किसका है तो please आप police को contact कीजिएगा अब यहाँ जो ठेटर में movie चल रही है इसका भी explanation मेरी channel पर available है इसकी link में description और i button पर देदूँगा आप वो जाकर देख सकते है ये actual event हुआ था जिसमें एक kidnaper ने बहुत सारे बच्चों को ऐसे ही मार डाला था ये एक सच्ची कहानी थी और उस पर ये movie based थी आज की movie हम जो explain करें है उसके बात क्या हुआ होगा इसका fictional group इन्होंने लिया है फिर से हम explanation के ओर बढ़ते है अब देवन फिर से murderer का voice सुनती है इस clip में बोला गया होता है कि कभी give up नहीं करना चाहिए जब तक सब कुछ खतम नहीं हो जाता तब तक कुछ भी खतम नहीं है देवन को अब realize होता है ये तो उसके father कहते थे ये voice उसकी father से बहुत match करती है और ये code भी ये समझ नहीं पाती ये हो क्या रहा है ये बहुत ही बड़े shock में होती है movie खतम हो जाने एक बात इसके friends discuss करती है इसके friends को लगता है कि ये voice उन्होंने सुनी है देवन की friend कहती है कि ये थो तुम्हेरे father जैसी voice थी देवन उसे डाटती है और कहती है ये क्या कुछ भी बोल रही हो इसकी friend भी इससे apologize करती है और यहाँ से चले जाते है रात में देवन इंटरेट से फिर से recording निकालती है और ये सुनती है ये जब सोती है तो इसे सपना आता है इसके father ही किर्णा पर है तो उन्हें confront करती है इसके father में मान जाते है इस बुरे सपने से उठती है जब सुबह होती है तो father ने बहुत सारा खाना इसके लिए बनाया होता है पर आज इससा कुछ भी खाने का मोन नहीं होता देउन की friend ने जिसने कहा था कि उसके father की आवास थी उसके साथ वो रेस्टॉरन में आती है इसकी friend कहती है ये बहुत ही sorry हूँ मुझे ऐसा कुछ भी कहना नहीं चाहिए था तुम्हारे father तुम्हारा बहुत ही care करती है ये कभी भी वो कर नहीं पाएंगे ये friend कहती है कि जब मुझे पता चला था कि मेरे father का affair है तभी मुझे बहुत ही बुरा लगा था ये अजीब अजीब चीज़े करने लग गए थी देउन भी ये सब सुनने में इंट्रेस्टेड हो जाती है देउन पूछती है कि तब तुमने क्या किया था उसकी friend कहती है कि मैंने उनके mobiles उनका laptop ये सब चीज़े चेक की थी देउन को भी idea अच्छा लगता है और अब फादर के laptop वेगरा वो चेक करने लग जाती है यहाँ PC में फादर ने पॉन फिल्म डाउनलोड्स की होती है ये उसे दिखती है देउन को ये फिल्म्स मिल चुकी है ये फादर देख लेते है फादर मना कर देते है कि ये merit थी ही नहीं जब हमने बाइख किया होगा तब ये आ चुकी होंगे देउन जब हमने फ्रेंड को ये कहती है तो ये दोनों पहुत हस्ती है देउन की फ्रेंड कहती है तुम्हारे फादर भी एक मेल है उनकी भी physical needs होंगी और ये दोनों और भी हस्ती है देवन को अब confirm करना ही है कि उसके फादर murder नहीं है उसके फादर हमेशा विकेंड्स पर fishing के लिए जाते है पर कभी भी कोई भी fish नहीं लाते ये उसे बहुत ही suspicious लगता है और अब फादर का पीछाओ करने लग जाती है ये फादर की बीचे जाती है तब उसे पता चलता है कि एक अमेर घर पर उसके फादर काम करते है ये विकेंड्स पर जाकर सब साफ सफ़य करकर आते है रात में देवन दीखती है कि उसके फादर कलब के बाहर काम कर रहे है एक अमीर लटकी वहाती है जो ड्राइव करना चाथी है पर ये बहुत ही ड्रंक है तो फादर इसे मना करते है कि तुम्हен ड्राइव नहीं करनी चाहिए ये लटकी मानती ही नहीं इन दोनों में जगड़ा हो जाता है और लटकी फादर को मारने वाली होती है थबी देउन वह पोच जाती है देउन इसे रोक लेती है और देउन और इस लड़की का अब बहुत ही अब जख़ड़ा हो जाता है डारेक्ली यह सब भी पुलिस टेशन में दिखाये जाते है फादर पुलिस को कहह रहे होतie है कि यह सब गलती मेरी है मेरी बेटी को छोड़ तो जो अमेर लड़की थी ये कह रही होती है कि इने जेल में डाल दो पर उसे भी वो घर बेज देते है देउन को अपने फादर के लिए बहुत ही बुरा लगता है और ये दोनों अब घर आ जाते है नेक सुबा हम देखते है कि देउन अपने फादर की मौलिश कर रही होती है ये कहती है कि आपके बाल सफ़ेत हो चुके है फादर कहते है कि इस सफ़ेत बालों का क्या अभी तो वो जवान है अभी तो बहुत सारी चीज़े कर सकते है देउन अब सिरेस हो जाती है और पुछती है कि आपने कभी कुछ शादी क्यों नहीं की फादर केते हैं कि मैं अभी भी शादी कर सकता हो पर मेरा सारा टाइम तुम ही खा जाती हो एक्चुल में सही भी होता है देवन से फादर बहुत प्यार करते हैं और उसे पूरी अटेंशन मिलनी चाहिए इसलिए कभ की वारी फादर के बारे लंग लगाता है यहां फादर को पा पहते हैं अपड़ क आच अब यही ही रहने वाला हुँ यह पैसों की डिमान करता है कहता है कि मेरी सिस्टर अब बीमार है उसे कैंसर है इसे वज़े से उसे पैसे चाहिए फादर कहते है कि मैंने बहुत सारे तुम्हें पैसे दे दिये है अब फादर उसे पैसे नहीं दे सकते येकि अगर तुमने मुझे पैसे नहीं दिये तो मैं देवन को सब कुछ सच चस बता दूँगा फादर ने देवन को कहा होता है कि उसकी मदर मर चुकी है पर एक्चुल में ऐसा नहीं है देवन की मदर जिन्दा है और शीन की सिस्टर ही उसकी मदर है रात में फिर से देवन को शीन का कॉल आता है फादर अब उसे कहते है कि जरा वेट करो तो इस सब पैसे में दे दूँगा अब थोड़े दिन हो जाते है पर फिर भी वो उसे इग्नोरी कर रहे है देवन को ये लेटर सस्पिशेस लगता है पर वो अपने फादर को अब कंफरेट नहीं करती आद में शीन इनकी घर पर आ जाता है इसी दिन देवन की मदर मरी थी ये उसके फादर ने उसे कहा था इसलिए वो डिनर वेकरा कर रहे होते हैं मदर की फोटो वहां लगाई होती है शीन जब ये सब देखता है सब खाना वेकरा वो गिरा देता है वो कहता है ये क्या चल रहा है शीन कहता है तुमारे फादर को गिल्टी में सो सो रहा है इसलिए ये सब वो कर रहे है फादर शिन को कहते हैं कि बाहर जाकर हम बात करते हैं पर हमान नहीं रहा होता फादर जोर से इसे जापड लगाते हैं उसे कहते हैं कि तुम ये सब करने के लिए मर सकते हो शिन बोलता है कि तुम कहते हो यह जब तक सब कुछ ख़तम नहीं हो जाता, तब तक कुछ भी खतम नहीं हुआ है, कभी घिव अप नहीं करना चाहिए, यह केकर वहाँसे चला जाता है. राद में देहन सो नहीं पाती है फादर के सब डौरस एकरप चेक करने लग जाती है इसी डौरस में उसे एक रिसीप मिलती है ये एक हॉस्पिटल की रीसीप ढहाए और यहाँ हस्बन और वाइफ का नाम लिखा गया है ये ना वह पहचान नहीं पाती है इसके बाद हम देखते हैं कि फादर फिर से शीन को मिलने के लिए है शीन को कह रहे होते हैं कि सब कुछ पैसे में तुमें दे दूँगा थोड़े से पैसे वो शीन को दे देते हैं इसके बाद हम देखते हैं कि दे उनको वो नाम तो मिले है पर उन नाम का करना क्या है यह उसे मालूब नहीं होता उसके फ्रेंड का कोई फ्रेंड होगा जो पुलिस की इंडरांस में पास हो गया होगा तो उसे यह इनफॉर्मेशन निकाल सकता है कि दो नाम किसके है तो अपने बॉइफरेंड से अब वो हेल्प लेती है उसका बॉइफरेंड भी यह करने के लिए मान जाता है और अपने फ्रेंड से हेल्प लेता है यह सब इनफॉर्मेशन निकलवाने के लिए रात में देवन के बॉइफरेंड को इनफॉर्मेशन मिल जाती है यह आदमी और वो औरत कोन था boyfriend का friend बहुत ही परिशान है movie के आज आने के बाद media से बहुत ही pressure बढ़ चुका है इस case को police को जल्दी से solve करना है पर यह कर नहीं पा रहे है इसके बाद हम देखते हैं कि boyfriend देवन के पास आ जाता है देवन को कहता है कि जिस आदमी का तुमने मुझे नाम दिया था वो 1995 से active नहीं है उसके पहले robbery वेगरा इस तरह की चीज़ें उसनी की थी 1985 में ही abduction और murder यह सब हुआ था boyfriend कहता है कि इस तरह के लोग कभी भी सुदर्थ नहीं इसने शायद कुछ नया नाम ले लिया होगा देवन को धक्का लगता है क्योंकि इससे समझता है कि उसके father ही हो सकते है दूसरा नाम फिर औरत का होता है यह देवन पहचान दिये यह उसकी mother का ही नाम है boyfriend कहता है कि इस औरत का कोई भी criminal record नहीं है यह औरत अभी भी जिन्दा है देवन को अब शौक लगता है कि यह कैसे हो सकता है उसकी mother अभी भी जिन्दा है उसका address भी उसे मिल चुका है यह रात में ही अपनी mother से मिलने के लिए निकलती है यह मदर की घर तक पहुचती है पर वहाँ कोई भी नहीं होता उसे अपनी mother के बारे में पता है शिन को बहुत ही बुरा लगता है क्योंकि अब उसे पैसे नहीं मिल पाएंगे देवन को अपनी mother से मिलना है वो hospital में जाती है पर उसकी mother bed पर होती है उसे कुछ भी बात नहीं कर सकती देवन अब शिन्द से बात करती है वो कहती है कि और एक चीज़ है जो मैं तुमसे पूछना चाहती है वो फिर murderer की recording शिन को सुनाती है शिन को मालूम नहीं होता कि फादर murderer है पर अब उसे फिर से खुशी होती है या वो फिर से उसे blackmail कर पाएगा रात बर शिन घर पर नहीं आई थी तो फादर बहुती वरिड हो चुके थे शिन ने फादर को ऑस्पिटल में बुला लिया होता है फादर शिन के बास आते हैं और कहते हैं कि चलो घर चलो मैं सब explain करूँगा फादर कहते हैं कि तुम्हारी मदर ने तुम्हें छोड़ दिया था मैं कैसे तुम्हें ये सब बाते कह सकता था रात में घर पर जब ये होते हैं तो फादर कहते हैं कि मैं तुम्हें इन सबसे दूर रखना चाहता था शिन फिर अपने फादर को अंदर बुलाती है उनने recording सुनाती है वो बुछती है कि मुझे अब सच सच बताओ कि तुम मर्डर हो या नहीं हो फादर कहते है कि कुछ भी मत बोलो मैंने ऐसा कुछ भी नहीं किया है जो मैं हमेशा बोलता हो कभी भी गिव अप नहीं करना चाहिए ये एक famous quote है इसलिए मैं बोलता था शीन इस पर believe कर लेती है शीन कहती है कि मैं sorry हूँ मुझे पता था कि आप murderer नहीं हो सकते है नेक सिन में हमें दिखता है शीन अपने boyfriend के साथ होती है उसे उसकी बच्पन की story सुनाती है ये कहती ही कि जब मैं छोटी थी तो कुछ बच्चे मुझे बहुत ही तंग करते थे एक दिन मैंने उसे बहुत मारा था फादरों को स्कूल में बुलाया गया मैंने फादर को कहा कि मैंने किया ही नहीं है फादर ने भी मुझे पर believe कर लिया था वो मुझे बहुत प्यार करते थे मैंने उन्हें कहा था कभी भी मेरे स्कूल मत आना और उसके बाद वो कभी भी नहीं आये देवन अब रोने लग जाती है क्योंकि उससे अभी भी लगता है उसके फादर मरडर हो सकते है देउन फिर निउस पर सुनती है, कि जिस लड़के को मारा गया था, उसके फादर डॉक्टर है, जिस हॉस्पिटर के रिसिप्ट न replay तर को मिली थी, वो इस रिसिप्ट पर भी इसी डॉक्टर का नाम था, तो इन डॉक्टर के पास वो मिलने के लिए आ जाती है, वो अपनी म पोईस्ता इसके आलावा तुम्हारे पास कुछ सबूत है कि इन्यापर ने विटन नोड्स दिये थे ये नोड्स डॉक्टर देवन को दिखाता है इस नोड्स पर एक एड्रेस है देवन को याद आता है कि उसके फादर ने उसे एक एड्रेस लिखने के लिए बोला था ये व अपने फादर को एक अंफरंट करती है उसके फादर इन सब को मना कर देते हैं किसी की भी हंड्राइटिंग हो सकती है देवन को सिर्फ सत जानना है और उसके फादर अभी भी मना ही कर रहे है अब इसके बाद हम पुलिस की investigation दिखती है, देवन ने अपने friend को दो नामों का पता निकालने लिका था, जब boyfriend ने पता निकाला तो police station में उनके system में यह flag हो चुका था, पुलिस के boss को जब यह पता चला, तब और भी investigation हुई, पुलिस को भी पता है कि father और doctor इन दोनों में connection है, तो अब father एक prime suspect बन जाते है, पुलिस रात में घर आती है, और दरवाजा खट-कटाती है देवन अपने father को unfront कर ही रही थी, पर वो अब छूप जाती है पुलिस का पीछा करते-करते doctor भी वहाँ पहुच जाते है, जिनका मारते मारते father बेहुच हो चुके थे, इन्हें hospital में ले जाया जाता है, hospital में father unconscious है और इन्हें फिर से conscience में आने के लिए 23 दिन लग सकते है, डॉक्टर डिडेक्ट्ट्व से पुछते है कि क्या अब ये case खतम हो जाएगा, डिडेक्ट्ट्व केते हैं कि conscious में आने के बाद हम देवन के father को वहाई sample निकालने के लिए बोलेंगे, अब 15 साल हो चुके है, तो ये sample match करना बहुत ही difficult हो सकता है, डॉक्टर को बहुत ही बुरा लगता है, पुलिस अब देवन के घर की सब चान पिन करने लग जाते है, देवन के पास सबूर थे, उसकी question कर सकते है, देवन को उसके professor ने बुलाया होता है, जिस professor ने उसे letter of recommendation दिया है, वो अब उसे बोल रहे है, कि मेरी अब इज़र ताव पर है, ये professor बहुत डरे हुए है, देवन के father ने professor को एक gift दिया था, वो gift भी professor अब उसे वापस कर देते है, प्रोफेसर देवन को बहुत करते थे, तो father ने एक letter लिखा था, जिसमें वो बहुत ही thankful थे, और एक gift भी professor को दिया था, देवन रात में hospital में आती है, उसके father अभी भी कोमा में ही है, देवन फिर रोरने लग जाती है, वो कहती है, कि आप कभी भी मत उठना, यही सही होगा, उसे पता नहीं कि आप वो क् पर वो नहीं चाहती, कि उसके father कभी भी conscious में आये, इसके बाद हम देखते है, डेवन से सब कुछ पुछताच कर रहे है, देवन को पता था, कि उसके father murderer है, पर वो पुलिस से चुपा रहे थे, इस detective को ये बात पता है, डेवन से सब कुछ सवालों पुछते है, पर देवन स ये बात पता चलती है, देवन कुछ भी सच-सच बोलने रही, तो डॉक्टर बहुत डिस्टब हो जाते है, देवन के पास जाकर हो कहते है, कि अगर मेरा बेटा जिन्दा होता, तो तुम्हारी ही एज का होता, इसके बाद देवन के father फिर से conscious में आ जाते है, उनका voice sample लिया विगरा होती है, जल्दी से इस voice को टेस्टिंग के लिए भेजा जाता है, जब इसे analyze हो करते है, ये आवाज 15 साल पहले की थी, इसे वज़े से match नहीं हो पाती, अब देवन के father को वो arrest नहीं कर सकते, ये सब देखकर डॉक्टर को बहुत सदमा लगता है, यही पर वो बेट जाते हैं और रोने लग जाते हैं, इसके बाद देवन और उसके father गाड़ी में बैटकर गर आने के लिए निकलते हैं, यहाँ पर देवन ड्राइव कर रही होती है, आज की रात लास्ट रात है, इसके बाद इस case की कुछ भी investigation नहीं होगी, क्योंकि ये case आज रात के बाद एकसपार होने वाली है, देवन फिर अपने father को जिस spot पर छोटे बच्चे की लास मिली थी, वहाँ लेकर आती है, देवन कहती है कि मुझे पता है कि आप ही murderer हो, क्योंकि मुझे साब साब याद है कि आपने मुझे आड्रेस लिखने के लिए बोला था, वो spot पर आकर वो कहत करती है, तुम ये सब कैसे कर सकते हो, देवन कहती है कि मैं आपको पुलिस में नहीं देने वाली, सिर्फ मुझे जानना है कि आपने सच्छोज में किया है या नहीं, वो सिर्फ सच जानना चाहती है, देवन के father 12 बचने का wait करते है, यानि officially ये case अब expire हो जाती है, इसके बा father कहते हैं कि आप सब कुछ ठीक हो जाएगा, देवन कहती है कि अगर सर्चुज में तुम इनसान हो, तु प्लीज माफी मांगो, भगवान से माफी मांगो, father कहते हैं मिने सब कुछ तुमारे लिए ही किया है, देवन बहुत ही डिस्टब हो जाती है, वो कहती है हमें हमारे पापों का प्रैस्शित करना ही पड़ेगा, अपने father का हाथ पकड़ती है, कहती है, यहां से हम सुसाइट कर लेते हैं, हम अब जी नहीं सकते, father मानते नहीं, उसे गाड़ी में बिठा कर घर लेकर जाना चाते हैं, यह सब जब चल रहा है, तो इसी spot पे हमें दीखता है कि doctor इन दोनों पर नजर रख रहे है, doctor को अब अपने son का बदला लेना है, जब father गाड़ी में बेट जाते हैं, तो doctor जोर से आते हैं, और अपनी गाड़ी उनकी गाड़ी से टकरा देते हैं, father और doctor यह दोनों उचाई से गिर कर पानी में गिर जाते हैं, देवन भी इसमें जरा नहीं वाले, देवन होस्पिटल में है, और वो शायद कभी भी चल नहीं पाएगी, पुलिस जब देवन को देखने के लिए आते हैं, तो कहते हैं, कि अब अपने father का प्राइस चित यह पेटी करेगी, इसके बाद नेक सिन में हमें शीन दिखता है, अपनी sister से वो बात कर है, उसकी sister उसे सब को सच्चा ही बता देती है, शीन के mother और father इन्हें कभी भी बच्चा नहीं हो रहा था, father बहुत डिस्टब हो गए और एक दिन उन्हेंने hospital से बच्चा चुरा लिया, यही बच्चा देवन थी, mother यह accept नहीं कर पाए, उसने father को समझने के कोशिच की, पर समझने, यह father के साथ रह नहीं सकती थी, इसी वज़े से father को छोड़ कर यह चली के, देवन की actual mother का नाम इसे पता है, यह सब वो शीन को बता देती है, शीन भी देवन की actual mother को call लगाता है, और देवन कहा है, यह बता देता है, इसके बाद देवन के hospital का नाम बदल जाता है, अब murderer, यहने कि देवन के father को भी blackmail करने लग गया, देवन के father ने kidnapping से जो भी सब पेसे कमाये थे, यह सब उनने शीन को दे दिये, देवन के father फिर psychopath की तरह देवन से प्यार करने लग गये, अब इस movie में जब देवन को सब कुछ पता चला, तो हमेशा से conflict में थी, क्योंकि उ अभी भी उसे लग रहा था, कि उसके father यह नहीं कर सकते, अपने father का जब उसे असली रूप पता चला, तब उसे पता था, यह जीनी पाएगी, उसका accident हुआ, और वो unconscious है, पर last में हमें दिखता है, कि उसके आके खुल जाती है, सब कुछ बुरा ही हुआ है, पर जीनी की थो और एक नहीं मुवी साथ, तब तक लिए थैंक यू, और आप अपने आपका ख्याल रखिए,